Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, जिन स्टूडेंट ने केरला स्टेट के लिए private कॉलेजेस के लिए अप्लाई कर रखा है उनके लिए गुड न्यूज ये है कि केरला स्टेट की जो fees है वो फिर से जो कम वाली fees है वो डिक्लेयर हो चुकी है। कम वाली fees का मतलब कि पिछली बार जो fees दर्शाई गई थी फर्स्ट में, जो fees फिक्सेशन कमेटी द्वारा फिक्स की थी वो पांच से छह लाख रुपए के बीच में थी। फिर अचानक कॉलेजेस ने हाई fees की डिमांड की, कोर्ट ने ये कहा कि ये fees आप स्टूडेंट को इंटीमेट कर दीजिए। तो स्टूडेंट को जो इंटीमेट की गई थी fees वो हाई fees थी। हालांकि चार कॉलेजेस की fees आठ लाख थी, बाकी कॉलेजेस की fees बारह लाख से बीस लाख तक थी, तो ये काफी हाई थी। लेकिन जो स्टूडेंट से पिछले साल fees ली गई थी वो कम वाली fees ली गई थी जो पांच से सात लाख के बीच में थी, पांच से छह सात के बीच में थी, वो fees ली गई थी स्टूडेंट से। तो ये केरला स्टेट की fees के बारे में अभी कंफ्यूजन ही बना हुआ था कि ये कितनी fees होगी। तो अभी fees फिक्सेशन कमेटी ने इस साल के लिए fees जारी कर दी है और वो कम fees वाली ही कॉलेजेस रहेंगी इस साल के लिए इंडिया की private कॉलेज। तो जिन कैंडिडेट ने केरला स्टेट के लिए ऑलरेडी अप्लाई कर रखा है उन स्टूडेंट को यहां फायदा हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि केरला स्टेट के registration ऑलरेडी हो चुके हैं, इसके दोबारा से registration होने की कोई संभावना नहीं है। आगे कोई registration नहीं होता है, second round mop up round में कभी registration नहीं होता है, एक ही बार registration होता है, वो ऑलरेडी हो चुके हैं। अब इसका शेड्यूल भी आ चुका है, जिन्होंने registration कर रखा है वो स्टूडेंट अपना चॉइस फिल कर सकते हैं। तो चॉइस फिलिंग के लिए जो डेट है वो 24 जनवरी से लेकर 29 जनवरी 22 शाम 5 बजे तक रखी गई है केरला स्टेट के लिए। इसका first round का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा second फरवरी 22 को और रिपोर्टिंग होगी 3 से 7 फरवरी 22 को। इसमें जब रिपोर्टिंग होती है तब आपको fees का कुछ अमाउंट वहां पे करना होता है, वो साथ में लेके जाना होगा, वहां डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करवा के admission लेना होगा। इसके बाद सेवंथ फरवरी को कॉलेजेस ओ ए एम एस को सारी अपने रिपोर्ट दे देंगे किस किस स्टूडेंट ने ज्वाइन किया है। अब यहाँ पर हम एक बार इसकी fees के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो यहाँ की जो government mbbs की fees है वो twenty seven thousand five hundred eighty rupees है और government डेंटल की fees Twenty five thousand three hundred eighty rupees है। अब private की fees की हम बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो के एम सी टी की six lakh eighty seven thousand four hundred ten rupees है, पुष्पागिरी की six lakh ninety four thousand eight hundred thirty rupees है, आमला की six lakh ninety four thousand eight hundred thirty rupees है, जुबली मिशन की six lakh ninety four thousand eight hundred thirty rupees है, मलंकारा की six lakh ninety four thousand eight hundred thirty rupees है। इसके बाद में जो त्रवंकोर है कोलाम का और इसमें बेलीवर्स है, इसकी fees फिक्स नहीं हुई है। इसके बाद में जो सोमेरवेल है उसकी fees six lakh ninety four thousand eight hundred thirty rupees है, मालाबार की six lakh ninety four thousand eight hundred thirty rupees है, अजेजिया की six lakh ninety four thousand eight hundred thirty rupees है, अल हजर की six lakh ninety four eight hundred thirty rupees है। इसके बाद में श्री गोकुलम एम ई एस की भी सेम fees है six lakh ninety four thousand eight hundred thirty rupees. तो इन कॉलेजों की ये fees है। इसके बाद में जो माउंट जियोन है इसकी six lakh eighty nine thousand six hundred thirty six है। श्री नारायण की इसमें जो fees है seven lakh sixty five thousand four hundred है। पी के दास की अभी फिक्स नहीं हुई है। करुणा की six lakh seventy thousand seven hundred sixty eight है और इसके बाद में जो वायनाड है उसकी fees भी अभी फिक्स हुई नहीं है। इसके बाद में जो इसमें एक श्री उत्थार्दम कॉलेज है उसकी fees six lakh sixty one thousand one hundred sixty eight हुई है ये fees. तो ये जो government की fees रेगुलेटरी कमेटी है उसने ये फिक्स की है। इसके बाद में डेंटल की बात करें तो जनरल कोटा जो three lakh twenty one thousand three hundred है और एनआरआई के लिए सिक्स लाख रुपीज है यहाँ पर। इसमें ये डिटेल दे रखी है, ये जिन स्टूडेंट को कॉलेजें अलॉट हो जाती हैं वो थ्री लाख रुपीज ये पे करना होता है टोकन अमाउंट के रूप में और एनआरआई कैंडिडेट को पाँच लाख रुपए पे करना होता है। ये जब आप admission लेने जाएंगे admission के टाइम में ये आपको देना होगा। तो ये आगे बाकी अपडेट आपको बता देंगे। फिलहाल आप इसमें चॉइस फिल कर सकते हैं। कौन कौन सी चॉइस कैसे कैसे आपने फिल करना है ये मेरी बुक में सीरियलिटी वाइज ऑर्डर दे रखा है। पहले कौन से कॉलेज फिल करने हैं स्टेट बुक में ये आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी। state quota counseling की बुक में इस प्रकार की डिटेल मिल जाएगी कि केरला स्टेट में कौन कौन सी कॉलेज की पिछली बार भी कितनी कट ऑफ रही थी, उससे पहले भी कितनी कट ऑफ रही थी और आपने किस ऑर्डर में ये चॉइस फिल करना है, ये बुक में सारी अवेलेबल हो जाएगी। और समय समय पर जो भी अपडेट रहेगी, हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।